असलाम अलेकुम दोस्तो आज की रूडियो में मैं आपको बताँगा किस तरीके से आप अपना Facebook अकाउंट को हमेशा के लिए डिलेट कर सकते हो How to relate Facebook अकाउंट पर्मनेटली So friends इसके लिए आपको अपना Facebook ID login कर लेना है Login करने बाद कुछ इस तरह का Interface देखने को मिल जाता है दोस्तो यहाँ पर आपको Top पे 3-Line वाले एक Option देखने को मिलता है So friends आपको Simply इस 3-Line वाले Option पे क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको Top पे Settings वाले एक Icon देखने को मिलता है So friends, आपको simply इस settings वाले icon पर click कर दिना है Friends, जैसी ही आप click करोगे, कुछ इस तरह का interface आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पर आपको नीचे Assess and Control वाले एक option देखने को मलता है So friends, आपको simply Assess and Control वाले option पर click कर दिना है Friends, जैसी ही आप click करोगे, कुछ इस तरह का interface देखने को मल जाता है दोस्तों, यहाँ पर आपको तीन option देखने को मलता है एक है Memorization Settings, नेक्स है Deactivation and Deletion और एक है Reactivation So friends, आपको simply Deactivate and Deletion पर click कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको दो option देखने को मल जाता है एक है Deactivate Account, नेक्स है Delete Account अभी हमें Permanent Deletion करना है So friends, आपको simply second वाले option पर click कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको Continue to Account Deletion पर click कर देना है Friends, जैसी आप click करोगे, यहाँ पर आपको Facebook पुछेगा क्यों delete करना है आप कोई भी एक Reasons Select कर सकते हो ने तो Continue to Account Deletion पर भी click कर सकते हो इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का Interface देखने को मिल जाता है आप चाहें तो अपना Information को Download कर सकते हो, मेरे इस ID पर 28 photos और 4 posts है, अगर मैं चाहूँ तो यहाँ से Download कर सकता हूँ आप चाहें तो Download कर सकते हो, नहीं तो अपना Information Transfer भी कर सकते हो Transfer करने के लिए आपको Simply Transfer Info पर क्लिक कर देना है इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे, Delete Account वाला Option देखने को मलता है So Friends, आपको Simply, इस Delete Account वाले Option पर क्लिक कर देना है Friends, जिसी आप क्लिक कर गो, यहाँ पर आपको अपना Password एंटर कर देना है अगर आपको Password याद है, Simply आप अपना Password एंटर कीजेगा अगर आपको Password याद नहीं है, भूल गए है So मैंने इसके लिए एक Dedicated Video अप्लोड किया चैनल पर आप जरू जाके Checkout कीजेगा How to Change Facebook Password if forgotten इसके बाद यहाँ पर आपको Simply Continue पर क्लिक कर देना है Friends, जिसी आप Continue पर क्लिक कर गो, यहाँ पर आपको Confirm Permanent Account Deletion वाला Option आ जाएगा यहाँ पर लिखा है, अगर आप 30 Days तक Login नहीं करोगे आपका Account हमेशा के लिए Delete हो जाएगा So Friends, यहाँ पर आपको Simply Delete Account पर क्लिक कर देना है Friends, जिसी आप क्लिक करोगे, आपका Account हमेशा के लिए Delete हो जाएगा यहाँ पर लिख दरा है, Session Expire, Please Login Again So Friends, इसी तरीके से आप अपना Facebook Account को हमेशा के लिए Delete कर सकते हो So Friends, आपका Account